नमस्कार, मैं हूं वीरेंद्र द्विवेदी और आप देख रहे हैं Adhikar Express. अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जब से ड्रग्स रैकेट के मामले में रिया चक्रवर्ती से पूछताछ की है, तब से देश भर में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की काफी चर्चा हो रही है। कहा जा रहा है कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की पूछताछ में रिया ने हिंदी सिनेमा के कई बड़े-बड़े कलाकारों का नाम लिया है। अब उन्हें जेल की हवा खानी पड़ सकती है। लेकिन अभी भी बहुत से लोगों को पता ही नहीं है कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो क्या है। यदि आपको भी नहीं पता है कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो क्या है तो चलिए हम आपको बताते हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को संक्षेप में एनसीबी कहा जाता है, जबकि इसको हिंदी में स्वापक नियंत्रण विभाग कहते हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ड्रग तस्करी से लड़ने और अवैध पदार्थों के दुरुपयोग के लिए भारत की नोडल ड्रग कानून प्रवर्तन और खुफिया यानी गुप्त संस्था है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का आदर्श वाक्य है आसूचना प्रवर्तन समन्वय। इसका अंग्रेजी में अर्थ है intelligence enforcement coordination. Narcotics control bureau एक भारतीय खुफिया एजेंसी है जो गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करती है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की स्थापना 17 मार्च 1986 को की गई थी। इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है, जबकि इसके कार्यालय mumbai, इंदौर, कोलकाता, दिल्ली, चेन्नई, लखनऊ, जोधपुर, चंडीगढ़, जम्मू, अहमदाबाद, बेंगलुरु और पटना में स्थित है। एनसीबी का महानिदेशक आमतौर पर भारतीय पुलिस सेवा या भारतीय राजस्व सेवा का अधिकारी होता है। इसके अलावा इसमें अर्धसैनिक बलों के अधिकारियों को भी लिया जाता है। अब हम आपको बताते हैं कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के कार्य क्या-क्या होते हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो भारत में मादक पदार्थों की तस्करी और इसके दुरुपयोग को रोकने के लिए कार्य करती है, जिससे देश का कोई भी व्यक्ति मादक पदार्थ कोकीन, हेरोइन, गांजा, चरस, अफीम जैसे अवैध पदार्थों के नशे का आदी न हो जाए। एनसीबी कंट्रोल ब्यूरो सीमा शुल्क और केंद्रीय उत्पाद शुल्क या जीएसटी, राज्य पुलिस विभाग, केंद्रीय जांच ब्यूरो, केंद्रीय आर्थिक खुफिया ब्यूरो और अन्य भारतीय खुफिया और राष्ट्रीय और राज्यों दोनों स्तरों पर भारतीय खुफिया और कानून प्रवर्तन एजेंसियों के साथ मिलकर कार्य करता है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो मादक पदार्थों की तस्करी को रोकने के लिए विदेशी एजेंसियों का भी सहयोग लेता है।
एनसीबी भारत की सीमाओं पर विदेशी ड्रग तस्करों के साथ ही भारतीयों द्वारा की जा रही तस्करी की गतिविधियों पर भी दृष्टि बनाए रखता है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो मादक पदार्थों की तस्करी से लड़ने में भारत की ड्रग कानून प्रवर्तन एजेंसियों के कर्मियों को भी संसाधन और प्रशिक्षण प्रदान करता है। एनसीबी मादक द्रव्य विरोधी कानून यानी विधि को लागू करता है, जिसे the narcotics drug and psychotropic substance act 1985 के संचालन के लिए उत्तरदायी बनाया गया था। चलिए अब हम आपको बताते हैं कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो और सीबीआई में अंतर क्या है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की स्थापना 17 मार्च 1986 को की गई थी, जबकि सीबीआई की स्थापना 1941 में विशेष पुलिस प्रतिष्ठान के रूप में की गई थी। एनसीबी का मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है, जबकि सीबीआई का भी मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो एक भारतीय खुफिया एजेंसी है जो गृह मंत्रालय के अधीन कार्य करती है, जबकि सीबीआई कार्मिक विभाग, कार्मिक पेंशन तथा लोक शिकायत मंत्रालय भारत सरकार के अधीन कार्यरत एक प्रमुख जांच एजेंसी है। एनसीबी ड्रग तस्करी से लड़ने और अवैध पदार्थों के दुरुपयोग के लिए भारत की नोडल ड्रग कानून प्रवर्तन और खुफिया यानी गुप्त संस्था है, जबकि सीबीआई केंद्र सरकार के नियंत्रण में लोक सेवकों द्वारा भ्रष्टाचार से संबंधित अपराध की जांच, गंभीर आर्थिक अपराधों और धोखाधड़ी और अंतर्राज्यीय अखिल भारतीय प्रभाव वाले सनसनीखेज अपराध की जांच के लिए एक विशेष एजेंसी है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो सीमा शुल्क, जीएसटी, राज्य पुलिस विभाग, केंद्रीय जांच ब्यूरो, केंद्रीय आर्थिक खुफिया ब्यूरो और अन्य भारतीय खुफिया और राष्ट्रीय और राज्यों दोनों स्तर पर भारतीय खुफिया और कानून प्रवर्तन एजेंसियों के साथ मिलकर कार्य करता है, जबकि सीबीआई एक नोडल पुलिस एजेंसी है जो इंटरपोल के सदस्य राष्ट्रों के जांच का समन्वय करती है। अब यदि आप लोगों में से कोई भी व्यक्ति एनसीबी में नौकरी करने के लिए इच्छुक है तो वह संबंधित पद के लिए पात्रता पूरी करने के बाद नौकरी के लिए आवेदन कर सकता है। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो में junior intelligence officer, intelligence officer, surveillance assistant, operator telecommunication, superintendent, deputy director, zonal director आदि कई पदों पर भर्ती की जाती है। आपको बता दें कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का मुख्य उद्देश्य अखिल भारतीय स्तर पर मादक पदार्थों की तस्करी और अवैध पदार्थों के दुरुपयोग पर रोक लगाना है और उसे खत्म करना है। अब यदि आपके मन में किसी प्रकार का कोई प्रश्न या सुझाव हो तो आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी राय दे सकते हैं। आज बस इतना ही, धन्यवाद। Adhikar Express के नए वीडियो को देखने के लिए आप लाइक और सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी को जरूर दबाएं और लोक सेवा अधिकारों की स्वतंत्र पत्रकारिता के लिए हमारी मदद करें।